Hello guys, welcome back to my channel. I hope you all are well. तो फ्रेंड्स, आप लोग तो जानते ही हैं ये हमारी सीरीज़ है जिसमें कि हम ब्लाउज़ के बस्ट साइज़ में सभी हमारे जो बैक नेक होते हैं उन सभी के अकॉर्डिंग हम अपना शोल्डर, armhole और फ्रंट कितना रखेंगे हम ये सब सीख रहे हैं। तो आज जो हम साइज़ ले रहे हैं वो है 47 टू 48। इसमें दोनों जो हमारा चेस्ट साइज़ रहता है उसमें हमारा सेम मेज़रमेंट रहेगा। इससे पहले कि अगर आप साइज़ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर एक से चार आपका बैक नेक है तो तीरा आप यहाँ पर रखिए अपना, जिसको हम शोल्डर बोलते हैं, उसको आप आठ इंच रखिए। armhole हम यहाँ पर रख लेंगे सेवन पॉइंट टू फाइव या फिर सेवन एंड हाफ, ये भी आप रख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ से इसको सीधा कर लेंगे। इसी लाइन पर हमारा चेस्ट का निशान लगता है और फ्रंट का निशान भी लगता है, ठीक है। तो जब हमारा एक से चार नेक रहेगा तो उसमें हम फ्रंट ले लेंगे साढ़े छः इंच, ठीक है। इस तरह से हम इसको मिला देंगे यहाँ पर। और बैक की आपको मेज़रमेंट रखनी है, गोलाई बनानी है, तो आप इस तरह से पहले लाइन ड्रॉ कर लें तो आपको इजी रहेगा। और अब हम अपना चेस्ट का वन फोर्थ लगा लेंगे। यहाँ से हमने लगा लिया है करीब पौने ग्यारह इंच, तो ये हमने लगा दिया है हमारा चेस्ट का निशान। अब हम अपनी गोलाई दे देंगे। यहाँ पर हमें अंदर से कोई एक्स्ट्रा गोलाई नहीं देनी है क्योंकि हमने फ्रंट पहले ही कम ले रखा है, उसके अकॉर्डिंग हमने गोलाई दे देनी है। और ये हमारी बाहर की गोलाई हो जाती है। अब हम यहाँ से अपना नेक को मार्क कर लेंगे। तो नेक आप तीन या साढ़े तीन आपको जो रखना रख सकते हैं, पर शोल्डर आप इस साइज़ में ज़रूर डाउन करें क्योंकि शोल्डर जब डाउन होता है तो हमारी फिटिंग अच्छी आती है इन सभी साइजेस में। अब फाइव से सिक्स इंच जब हमारा नेक होता है बैक का तो उसमें आप देख लीजिए हम यहाँ पर तीरा साढ़े छः इंच कर देंगे इस तरह से, और armhole हमारा हो जाएगा साढ़े छः इंच, पौने सात भी आप रख सकते हैं। अब हम अपना फ्रंट को मार्क कर लेंगे। तो फ्रंट यहाँ पर हमारा आएगा साढ़े छः, ठीक है। इस साइज़ में आप साढ़े छः ही फ्रंट रखिए, ठीक है। तो इसको हमने सीधा कर दिया है। इसी पर अब हमारा चेस्ट का निशान लग जाएगा इस तरह से, और ये हम इसको मिला देंगे। अब से जब हमारा फाइव से सिक्स इंच है या फिर उसके बाद के जितने भी नेक हैं उन सभी में हमारा फ्रंट और जो हमारा armhole है वो अब सेम मेज़रमेंट रहेगा सभी नेक में। सिर्फ जो हमारा चेंज होगा वो सिर्फ हमारा तीरा चेंज होगा, armhole और फ्रंट में कोई भी चेंजेस अब नहीं आएंगे, वो हमारा सेम रहेगा। तो सात से आठ जो हमारा नेक रहेगा उसकी हम बात कर लेते हैं। तो इसको हम ले लेंगे यहाँ पर सिक्स इंच।
फ्रंट हमारा सेम है, बस हमें इस तरह से मिला लेना है। तीरा हमारा इसलिए छोटा होता चला जाता है क्योंकि नेक जितना ही डीप होगा तो उतना ही हमारा फैलता है पीछे से, तो वो शोल्डर हमारा कवर हो जाता है। ठीक है, इस तरह से इतना डाउन होता रहेगा जितना आपको लाइन दिख रही है उसमें। नौ से दस इंच का अगर आपका नेक है बैक का तो आप उसमें छः इंच रखें या पौने छः भी रख सकते हैं। अगर कोई थोड़ा सा दुबला है तो आप उसमें पौने छः कर सकते हैं। इस तरह से हमने इसको मिला दिया है, गहराई हमारी अंदर से आ जाएगी। अगर ज़्यादा डीप आपका ग्यारह बारह इंच है तो आप उसमें डोरी ज़रूर लगाएं, या फिर आप उसमें पैडेड बनाएंगे तब फिर आपका वो शोल्डर अच्छे से फिट होकर बैठेगा, वरना आप डोरी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा armhole seven point six point seven five था, यानी पौने सात इंच। फ्रंट हमारा साढ़े छः था। बाकी हमारे तीरे में चेंजेस आएंगे। ये मैंने यहाँ पर एक साथ नोट करके रखा है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका लेना चाहें। इसके अकॉर्डिंग जब आप बनाएंगे तो आपकी मेज़रमेंट बिल्कुल सही से बैठेगी, शोल्डर बिल्कुल भी इधर उधर नहीं भागेगा। प्लेट आप इस साइज़ में जब भी डालें तो अपनी फ्रंट प्लेट को चार इंच पे डालें, बाकी आप उसी के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। Thank you for watching.